पिछले ढाई महीने से मणिपुर में हिंसा का दौर जारी है। एक तरफ मणिपुर की मैतई आबादी है और दूसरी तरफ कुकी समुदाय के लोग हैं जो आपस में झगड़ रहे हैं। लेकिन एक ओर यहाँ देश का एक राज्य जल रहा था, वहीं दूसरी तरफ इसे लेकर देश में कुछ सेंटिमेंट्स कम देखने को मिल रहे थे, जिसके पीछे कई वजह हो सकती हैं। लेकिन अब अचानक से यह मुद्दा सोशल मीडिया से लेकर संसद तक गूंज उठा है, जिसके पीछे की वजह है एक वीडियो। ये वीडियो मणिपुर का है जिसमें भीड़ द्वारा दो महिलाओं को नग्न कर कर घुमाया जा रहा है। ये वीडियो इतना शर्मनाक है कि जो कोई भी इस वीडियो को देखेगा उसकी रूह कांप जाएगी। ये वीडियो मणिपुर में हिंसा शुरू होने के अगले दिन यानी चार मई का बताया जा रहा है। लेकिन उस दिन महिलाओं के साथ क्या हुआ था, इस सवाल का जवाब दिया है इस वीडियो में मौजूद उसी महिला ने जो इस शर्मनाक घटना का शिकार हुई थी। तो चलिए जानते हैं उस महिला की आप बीती कि आखिर उस दिन उसके साथ क्या हुआ। नमस्कार, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं खबरदार शो। अंग्रेजी news website scroll dot in के अरुणाभ साइका ने इस घटना की शिकार एक महिला से बात की और इसी रिपोर्ट के हवाले से हम उसकी आप बीती आपको सुनाएंगे। उस महिला ने बताया कि यह घटना चार मई की है। महिला के मुताबिक यह घटना कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट में मौजूद उसके गांव बी फाइनोम की है। ये महिला कुकी समुदाय से ताल्लुक़ रखती है जिनकी उम्र बयालीस साल है। महिला ने बताया कि जैसे ही उन्हें पता चला कि मैतई समुदाय की भीड़ उनके गांव के इर्द गिर्द घरों को आग लगा रही है तो अपने परिवार और कुछ लोगों के साथ कच्चे रास्ते से वे भाग निकली, लेकिन भीड़ ने उन्हें पकड़ लिया। महिला ने स्क्रॉल को बताया कि उसके पड़ोसी और उनके बेटे को कुछ ही दूरी पर ले जाकर मार दिया गया, जिसके बाद भीड़ ने महिलाओं को कपड़े उतारने के लिए कहा। महिला के मुताबिक जब उन्होंने ऐसा करने से मना किया तो उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई। उसने बताया कि अपनी जान बचाने के लिए उसने सारे कपड़े उतार दिए, जिसके बाद भीड़ में मौजूद कुछ लड़कों ने उसके साथ मारपीट भी की। महिला ने बताया कि उसके पड़ोस की इक्कीस साल की लड़की के साथ क्या हुआ उसे इसकी जानकारी नहीं है, क्योंकि वह उससे कुछ दूरी पर थी। महिला आगे बताती है कि भीड़ उसे खींचकर धान के खेतों में ले गई, जहां उसे भीड़ में मौजूद कुछ लोगों ने लेटने को कहा और उसने ऐसा ही किया, जिसके बाद तीन लोगों ने उसे घेर लिया, जिसमें से एक ने उसका रेप करने की बात कही, लेकिन अंत में उन्होंने ऐसा नहीं किया। महिला आगे बताती है कि मैं खुशकिस्मत थी जो भीड़ ने उनका रेप नहीं किया, लेकिन उन्होंने उसकी ब्रेस्ट को शर्मनाक तरीके से छुआ। यह उस महिला का स्टेटमेंट है जिसने यह त्रासदी झेली है। लेकिन घटना की और डिटेल में हमें जानकारी मिलती है पुलिस एफ I R से, जो इन महिलाओं के रिश्तेदारों द्वारा दर्ज कराई गई थी।
इस एफ I R में घटना की डिटेल जानकारी मिलती है। अठारह मई को एक zero F I R Kangpokpi district के साइकुल पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई गई थी, जो बाद में उस थाने में शिफ्ट कर दी गई जिसकी जुरिडिक्शन है। यह घटना हुई थी। एफ I R की कॉपी पढ़ने में जो पता चलता है कि वीडियो में बेशक दो महिलाएं दिख रही हैं, लेकिन उस दिन तीन महिलाओं के साथ यह जघन्य अपराध किया गया था। इस एफ I R में लिखा है कि चार मई को आठ सौ से एक हज़ार की संख्या में शरारती तत्व गांव में घुस आए। इनके हाथों में ए के राइफल्स, एस एल आर, इंसास और थ्री not three rifles थी, जिसके बाद इस भीड़ ने घरों को जलाना शुरू कर दिया। कंप्लेंट के मुताबिक पांच लोग अपनी जान बचाने के लिए जंगल की तरफ भागे, जिसमें एक छप्पन साल का शख्स, उनका उन्नीस साल का बेटा और एक उसकी इक्कीस साल की बेटी, इनके अलावा दो और महिलाएं भी थीं, जिसमें से एक की उम्र बयालीस और एक की उम्र बावन साल थी। कंप्लेंट के मुताबिक जंगल की तरफ भागते हुए नांगपोक सेकमई पुलिस स्टेशन की एक टीम ने उन्हें वहां रेस्क्यू कर लिया, लेकिन भीड़ ने तोबू विलेज के पास पुलिस की टीम को भी घेर लिया और पांचों लोगों को गाड़ी से बाहर निकाल लिया। इसके बाद भीड़ द्वारा छप्पन वर्ष के शख्स को उसी वक्त मौत के घाट उतार दिया और जबरन तीनों महिलाओं के कपड़े उतरवा दिए गए। कंप्लेंट के मुताबिक दिन दहाड़े इक्कीस साल की एक बच्ची का गैंगरेप किया गया और जब उस बच्ची के उन्नीस साल के भाई ने अपनी बहन को बचाने की कोशिश की तो उसको भी मौत के घाट उतार दिया गया। एफ I R के मुताबिक दोनों महिलाएं लोकल्स की मदद से किसी तरह वहां से जान बचाकर निकल गई। सोचिए, हमारे देश में सतहत्तर दिन पहले तीन महिलाओं को एक हज़ार लोगों की भीड़ द्वारा नग्न कर दिया जाता है और हर किसी को इस घटना का पता तक नहीं चलता। पुलिस द्वारा एफ I R लिखे जाने के दो महीने तक भी इस पर कोई एक्शन नहीं होता। अब जब इस घटना का वीडियो दुनिया के सामने आया तो मणिपुर सरकार से लेकर केंद्र सरकार तक सवाल पूछे जाने लगे। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इस पर सुमोटो लेने की बात कही तो कल मणिपुर पुलिस हरकत में आई और इस केस में पहली गिरफ्तारी की। उसके बाद चार गिरफ्तारियां और हुई। लेकिन मणिपुर में पिछले ढाई महीने में न जाने ऐसे कितने इंसिडेंट हुए होंगे जिनमें न जाने ऐसी ही कितनी महिलाओं की इज्जत तार तार कर दी गई होगी। लेकिन अफसोस, इस देश में जुडिशरी से लेकर सरकार तक तभी जागते हैं जब ये घटनाएं सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती हैं और देश की जनता सवाल पूछना शुरू कर देती है। मणिपुर की इस घटना के बारे में आपको क्या कहना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।